हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल मैं बभीताप सब का बहुत बहुत सभागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल चर्की दादरी फुलोगर पर तो यहां पे सुबह सुबह मैंने चड़ा दिया था गैस पे पतिला इसके अंदर फोड़ा सा पानी डाल दिया था यहांपे मैं स्यमको ब्यगो न भूलगी थी तो मैं भीगो रहीं गरम पानी में जल्दी चिलगा उतर भी जाता और जल्दी खाने लाइक बी हो जाते हैं सिरफ आदे गंटे के अंदर ही और कल पतानी श्यमक को क्या हुआ क्यों दिमाग खराब हुआ मुझह ही नहीं पता क तो किसी को उठाता नहीं तो वह भूल गी थी तो आज वह देखिए सुबह दूदी आया तो एक तो जग में निकाल के गया विचारा दूद और एक छोटे से पतिले में तो उसने जो बरतनिया पे दिखाई थी उसी में डाल के और वह चला गया तो बस पता नहीं कभी-कभी होई जाता है मूड ओफ हो जाता है चाई वगरा मैंने पी ली थी और बादाम अब भीग होए हैं तो वह आदा पुना गंटा तो उनमें लगे गाई तब तक मैं बच्चों के वैसे लसी बना के रख देती हूं तो यहां पे तीन गिलास के करीब दूद लिया था मैंने और उसको अलका-अलका सा गुन गुना कर लिया था फिर उसके अंदर में अच्छे से चिन्नी मिल जाएगी और थोड़ा हडाल दिया था उसके अंदर रूपजा रूपजा मिलाने के बाद यह है कि बच्चों को थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता तो पी लेते हैं और बस फिर उनके लिए बना के रख दिया था और फिर मैं लगी थी आलू छेलने क्योंकि सबजी भी मेरी वो उबल चुकी थी जो मैंने रखी थी वो लोकी और आलू तो बस यह करने के बाद उनका बना लूंगी राइता या मा बना देगी तो आलू छेल लगने के बाद फिर मैं लगी थी की नाटता लगाने क्योंकि रोटी सेक नहीं थी मैंने अभी पहले नंकी शेक होंगी था तो वह कभी कभाएंगे तब बना लेंगे वेशित टाइम उचका है's तो पर बाद में बनाऊंगी क्योंकि चाइब बार और फिर मैं लगी थे अपना सामान समयटने ऐसे ही कहीं कुछ पता ऐो गरों में तो यहां पर रख देतेैं पढ़ के यह रख देते और फिर महिने बहीने में इखटे होआ जाते हैं तर ऍसको कबारी वाले में को दे देते हैं तब की बार वो दिये नहीं थे बार वैसे के वैसे रख रखे एक जगह स्टोर करके और यहां पर उचके थे आठ दस दिन के भी एक बार फिर से दोबारा तो इनको भी मैं वहीं पर उन्हीं की जगह में रख दूंगी और फिर आगी थी मैं बार यहां पर रखी हुई थे कि अलमारी तो इसके अंदर कपड़े जो मेरा बेटा जो वहां से गुडगावा से लेकिया था अपना तो उनके अलग से ही रख दिये थे मैंने उसके कपड़े लेकिन यह पैंट वगएरा जीन्स की हैं फुल बाजू की शर्ट वगएरा तो इनको मैं ठेले में डाल के और ब किचन में तो खाना वाना बनाने के बाद मिलक्री माप से यहां पर बरतन वगएरा हो चुके हैं खाना सबने खा लिया था तो साड़े दस के करीब रोटिया बना ली थी मैंने और बरतन वगएरा करने के बाद फिर मैं लगी थी अपनी किचन की सफाई करने क्योंकि यह जो गो आपको पिछे दिखाई देरी ये वाइट कलर की हैं तो कुछ भी इन पर फोड़ा भूप भी जो अबर वह चीकनाई होती है तो वह अलागी दिखाई देती है और Сेम वैसे ही यह जो अपर है मेरी अलमारी यह भी एसी है वाइट कलर में यह तो इन पर पता नहीं है तो फिर एक बार मैं सरफ में कपड़ा भी कोगय इनकी आपर से इसे रगड देते हूं और फिर साफ पानी का कपड़ा इसके अबर देती तो बिलकुल साफ हो जाती है और लास्ट में बार यात ती है जिए शिंग की तो फिर मैं वही है साबून इस पर जो मारतंद जो एक मेरे पास लोगे का जोना उस पर लगता के क्योंकि जो मेरा शिंख बार से भी जहां पर बर्तन रखती हूं यह भी स्टील का ही है तो उसे ही रगर देती हूं इसको और फिर कर दूंगी साफ पानी से इसको साफ तो शिंख भी विल्कुल साफ हो जाएगा और बाकी का जाडू पुच्छा हो चुका है जाडू ने काले थी पहले ही खाना बनाने से पहले और पुच्छा लग गया था बाद में तो काम मेरा सारा रस आज का तो यही था इतना ही सुबह का तो हो चुका था ग्यारा सवा ग्यारा या क्या सपास साय दो चुक्ते होंगे तो यह देखिए रस होई बिलकुल साफ और बार भी दिखाती हुम आपको क्वाम सारा मेरा हो चुका है सुबए देखा था और यहां पे रखा था बार यही ट्रीश को रख दूंगे अल्बनीरा के अंदर इसकी भी आपको जरुद हुए इसकी शाम को जरुद पड़ेगी तो इसको यूज़ करेंगी और यहां पे यह देखिए और जब काम खतम सवा ग्यारा हो चुके हैं ग्यारा बज़ के पंदरा मिनट हो चुके हैं और फिर आगया था कोई पार्शल वाला कुछ सामान मंगवा था इसे तो बस उसे ने बहल बजाई तो फिर मैं बाहरा आगी थी वह लेगने उससे सामान तो क्या इसके अंदर बुक हैं जो मेरे बिटे न मंगवाई था अपने लिए तो बस मैं यहां पे वही लेने आई थी और उसको लेने के बाद फिर मैंने यहां पे सुखा दिये यहां थे गया हूं वैसे तिया दो के मैंने ड्रम में डाल रखे हैं और फिर भी इस मौसम में थोड़ी सी सिलन होई जाती है तो इनको मैं रख दूँगी दो पर शाम तक रख दूँगी दूप में और आटे की तंसी को भी ही रख दो तो शाम को मैं इनका आटा बना लोग फिर में जा रही थे एक बार 20 साल मेगा मार्क में ही गई वैसे तो गई थी जिड़े में लेकिन वहाँ पे कुछ सामान था नहीं तो फिर वापीस ही आना पड़ा तो यहां पे कुछ सामान लेना था मैंने फिर वही होता है जो लेना उसके पास अभी मगई नहीं हो, सामान तो दो तीन ही लेना थे, कुछ ज्यादा नहीं, और जहां जो सामान देख रही हूं, उसकी मैंने जुरूरत भी नहीं थी, लेकिन नजर मेरे ख्याल में आरवरत की यही होती है, कि इसी सामान पर आती है, जो यह टोकरी वगर लेकिन जब कोई जरूत नहीं होती तो वो चीज लेही भी नहीं जाती, तो बस यहीं आना था अंदर, और कुछ खास सामान नहीं था, चावल बगरा लेके आने थे, क्योंकि इस रादसरों होने वाले हैं, तो सुजी और चावल जरूरी आइटम थे, और जीरा, सिर्फ ती और एक पैकेट यह बच्चों के लिए लेके आई थी, बस खुच ज्यादा खुच सामान नहीं लेके आ, यह मरेक्स ट्रागा, एक सुजी का पैकेट, दो यह चोटी-चोटी सी फरूटी, एक यह चोटी सी गिलासी थी, यह हमारी नहीं है बस, और यह दो जीरे की पैकेट, एक चोटी-चोटी सी यह थी, यह बढ़े वाली जो पैकेट मे लेना चाहती थी वह नहीं थी, और बैकेट का पैकेट चोटा सा, और बस और कुछ शामान नहीं था, और चावल था, इस के अलावा चावल था, तो इसको मैंने बाहर रखे दिया था दूप में क्योंकि वो खुले थे ये वाकी चीजे थी पैकेट में तो इनको मैं डाल दूँगी टिबे में वापिस से जिनकी जाँ जरू तरती है वहीं पे तो सुझी पहले की थोड़ी बहुत बची हुई थी तो इसको मैं खाली कर आप ज़ो एक्स्ट्रा में पास ये पैकेट होते हुए उनको मैं इसमें स्टोर कर देती हूँ और जो मसाले के उतने उनको मैं अलग स्टोर करती हूं और सुझी मैदा, कोकोनेट पाउडर, मॉफली इस टाइप की जो चीजे होती वो मैं इसके अंदर रखती हूं तो अप वेट आपको आपके मौसी की तरफ से जनम दिन की डेर शारी सूब कामना आएं, खूस रहें, आप अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करें, एक दिन खूब बड़े बने आप, और बगवान आपको खूस रखे, तो यहां पे फिर मैं आगी थी, श्याम को कीचन में, चक्की म बड़े थी, चार बजे तो दोड़ा गंटे लगी जाते हैं, पूरा जो टीन है, मेरे पास आटे का, वो मैं भरके रख, एक बार पीछ लेती हूं उसको, तो फिर वो बस थोड़ा बहुत बचा था, फिर चली गई थी, लाइट, तो बंद करने के बाद, फिर मैं यहां पे ठंडे उचके थे, फिर उसको डाल दूमें डिबे में, अगर गरम गरम डालती तो फिर इसके अंदर जो चोटे-चोटे कीड़े बेगरा हो जाते हैं, तो उनका खतरा रहता है, और ठंडे होने के बाद कोई दिक्कत नहीं होती, तो उनको डिबे में डाल के रख दिया था यहां पर फिर मैं एक प्याज और एक टमाट निकाल लिया था छोक के लिए, और साथ-चाथ में निकाल लिये थे दूद्ध के पतिले, जो फिर इसके अंदर कोई कप, कोई पतिला सुबह का रख था वो वाला, तो बस इनकी अदल बदल ऐसी चलती रहती है, रोरत के लिए यह तो है ही, और सब को पता भी है, तो यह चोटे मोटे कौम बस इस टाइम के यही है, जाल चड़ा रखी है, सुबह काटा था उसको बाहर निकाल के रख दूँगी, रोटियां बनाओंगी तब तक वो हलका सा नरम हो जाएगा, बस फिर मैं सेख लूँगी यही पर अपन के रख दिये थे, तो उनको कर दूँगी वापिस से अपनी जगह पे सेट, सारे के सारे, तो यहां पे जगह बिल्कुल खाली, अगर भरी भरी होती है, तो वैसे भी अच्छा भी नहीं लगता, और पता नहीं काम करने का भी मन नहीं होता, चारों तरह बरतनी बरतन, और य हुई, तड़का लगाने के बाद आटा चान लिया था, तो मैं लगा लेती हूँ आटा, और ले लेती हूँ आप लोग उससे विदा, अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कल मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, और शेट्टू बेटा एक बार फिर आपको जनम दिन की डेर सारी सुब काम नाएं,